मेरा नाम राम बदन सिंह है। मैं सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी इम्फाल उसका चांसलर हूँ और इसके पहले मैं National Academy of Agricultural Sciences का प्रेसिडेंट था। मुझे इस कॉन्फ्रेंस में आकर के बहुत ही प्रसन्नता हुई, क्योंकि यह एक ऐसे नाम से जुड़ी है जो कि एक अद्भुत बच्चा था और उसका नाम अमित सिंह, जो कि बहुत ही अद्भुत होने के नाते भी बावजूद भी उसने और विषय में न जा कर के देश की सेवा उसके बॉर्डर पर, जबकि लड़ाई जबकि चल रही थी पिछले कई दशकों के पहले, जो आप जानते हैं, उसमें कारगिल युद्ध में अमित ने अपने को ऑप्ट किया कि मैं देश की प्रभुता को बनाए रखने के लिए, उसकी संरक्षता के लिए मैं मिलिट्री ज्वाइन करूंगा और वो इलेक्ट होकर के लेफ्टिनेंट बन करके ज्वाइन किए और उन्होंने अब लड़ते लड़ते बॉर्डर पर उन्होंने अपना वो बलिदान उनका हुआ और शहीद के रूप में जो उनका एक मैसेज है हम सबके सामने ये उभर कर आता है कि देशभक्ति में, देश सेवा में कोई भी बलिदान ज़्यादा नहीं है। जो भी बलिदान कर सकते हैं हम देश की सेवा में, देश की रक्षा में करें। तो जबकि हम अमित के बलिदान को ध्यान करते हैं और अपने आ, पुराने जो कि नाइनटीन सिक्सटी फाइव में जो उस उस समय के, उस दशक के जो प्रधानमंत्री हमारे श्री लाल बहादुर शास्त्री जी थे, जो कि उन दिनों पाकिस्तान वार के बाद और हमारे जो कि भूख मरी की जो कि ज़्यादा हमारे देश में जो समस्या थी उसको दूर करने के लिए हम बाहर से इतना अनाज मंगाते थे और लाल बहादुर शास्त्री जी ने उस वक्त नारा दिया कि एक तो लड़ाई से हम निवृत्त हुए थे और सारा बॉर्डर हमको सेव करना था, हमको अपने देशवासियों को भी अन्न पूर्ति करनी थी, उनका जो कि भोजन प्राप्ति पूरी तरह से हो ये भी देखना था। तो फूड सिक्योरिटी के लिए और बॉर्डर सिक्योरिटी के लिए उन्होंने जो नारा दिया जय जवान जय किसान, तो इन दोनों को ये मिला करके देखा जाए तो ये बहुत बड़ा संदेश है और उसमें अमित का ये जो बलिदान है एक बहुत ही बड़ी चीज़ उभर के आता है। अब किसान, जय किसान की बात रही तो उसी उसी भावना से, उसी योगदान से, उसी तरह की डेडिकेशन से हमको अपना कार्य करना होगा, ताकि जो किसान आज हमारे भूखमरी से लड़ रहे हैं और हमारे देश में इतना उत्पादन होने के बावजूद भी अगर एक चौथाई विश्व के सारे भूखमरी के रोगित लोग हमारे देश में हैं, तो उनको हम कैसे दूर करें, उनका निवारण कैसे करें, ये भी एक युद्ध के ही समान है। तो हम अमित से यह प्रेरणा लेते हुए कि हमें युद्ध के रूप में किसानों की सेवा करनी है ताकि किसान ज़्यादा से ज़्यादा उत्पाद पैदा कर सके और उसको सही मूल्य मिले, ताकि किसान खुद जो आज भूखमरी से जूझ रहा है, उसकी आमदनी इतनी कम है, उसके बाल बच्चे सारे सही डेवलपमेंट में नहीं आ पाते हैं, उसको दूर करने के लिए हमें एक युद्ध लड़ना पड़ेगा गरीबी के खिलाफ, और जो हम अपने साइंस के ज़रिए उसको निवारण कर सकते हैं। इसीलिए उस नारे में, जय जवान जय किसान वाले नारे में अटल बिहारी वाजपेयी जी ने जय विज्ञान जोड़ा। तो जय विज्ञान का जोड़ने का मतलब है कि हमारी कृषि उन्नति तभी होगी जबकि हम विज्ञान से आधारित होंगे और विज्ञान के साथ मिलकर के उसको आगे बढ़ाएंगे। तो विज्ञान जो है टेक्नोलॉजी नई तकनीकी देता है और विज्ञान से कम लागत में ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार होने की क्षमता होती है। तो जो सही टेक्नोलॉजी विज्ञान लेकर के आए, हम उसको किसान तक पहुंचाएं। तो इसमें सबका योगदान होना चाहिए, चाहे वह साइंटिस्ट हो, चाहे विश्वविद्यालय हो, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर हो, चाहे किसान हो, सबको मिलजुल करके जो एक संयोजित टेक्नोलॉजी है उसको हम किसान तक पहुंचाएं और यह देखें कि उस टेक्नोलॉजी की किसान की उत्पादकता में वृद्धि हुई है। इसी के लिए हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने कि हम दो हज़ार बाईस तक अपने किसानों की आमदनी दुगनी कर दें, ये एक बहुत बड़ा ही अभियान है।